जय माता दी। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे Vastu Gyan Ganga यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, नवरात्रि के नौ दिन भूल करके भी आपको नौ कार्य नहीं करने। अगर ये कार्य करते हैं तो आपको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। दोस्तों, नवरात्रों के ये नौ दिन बड़े ही पवित्र दिन होते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में अगर आप माता दुर्गा की आराधना करते हैं, माता दुर्गा के नौ स्वरूपों की आराधना करते हैं, तो माता आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। धन बढ़ता है, गरीबी दूर होती है, साथ ही घर में सुख और समृद्धि बनी रहती है। दोस्तों, नंबर एक, नवरात्रों के दिनों में घर में लहसुन का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है। नवरात्रों के दिनों में जो व्यक्ति लहसुन का प्रयोग करते हैं उनके घर में नकारात्मकता फैलती है और माता दुर्गा हो जाती हैं क्रोधित, इसलिए आपको लहसुन का प्रयोग नहीं करना है। दोस्तों, नंबर दो, नवरात्रों के दिनों में आपको घर में पुरानी झाड़ू नहीं रखनी है। पुरानी टूटी हुई उलझी झाड़ू जो भी हो वह घर से बाहर कर देनी है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, नंबर तीन, घर के अंदर टूटा हुआ शीशा नहीं होना चाहिए। नवरात्रों के दिनों में अगर घर के अंदर टूटा हुआ शीशा है तो उसे तुरंत घर से बाहर कर देना चाहिए, नहीं तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, नंबर चार, घर के अंदर कोई भी चमड़े की चीज़ पहन करके आपको नहीं आना है। इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, नहीं तो इससे माता दुर्गा क्रोधित हो जाती हैं, कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। दोस्तों, नंबर पाँच, घर के अंदर कबाड़ का होना। घर के अंदर कबाड़ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर घर के अंदर कबाड़ पड़ा है तो उसे घर से बाहर निकाल देना चाहिए। दोस्तों, नंबर छः, घर के अंदर खंडित मूर्ति, खंडित मूर्ति नवरात्रों में घर के अंदर बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगर घर के अंदर ये मूर्ति है तो आपको तुरंत ही इनको घर से बाहर निकाल देना चाहिए, प्रवाहित कर देना चाहिए, मंदिर में रख करके आ जाना चाहिए। दोस्तों, नंबर सात, घर के अंदर मीट मांस का प्रयोग बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ये चीज़ें विशेष रूप से ध्यान रखनी है। ये चीज़ अगर घर के अंदर हैं, अगर आप करते हैं तो इस चीज़ों का बहुत ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव पड़ता है और माता क्रोधित हो जाती हैं। दोस्तों, नंबर आठ, ब्रह्मचर्य का पालन। नवरात्रों में ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करना चाहिए। अगर इस चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो माता आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगे। दोस्तों, नंबर नौ, घर के अंदर लड़ाई झगड़ा या किसी का अपमान, ये कार्य आपको नहीं करना है और काले कपड़े पहन की पूजा नहीं करनी है। इन नौ चीज़ों का नौ दिन विशेष रूप से ध्यान रखना है। अगर इन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो माता किस्मत बदल देंगी आपकी, घर में भरपूर धन आएगा और आपके हर मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता दुर्गा आपकी हर मनोकामना पूरी करेंगी। नवरात्रों में इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना है। जय माता दी।